Hello friends, welcome to the SUCCESS KENDRA. दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग 12 अप्रैल 2021 को SSC CHSL का जो एग्जाम हुआ है उसके सभी शिफ्ट में जितने भी जीके जीएस के प्रश्न पूछे गए हैं उन सबको कवर करेंगे। फ्रेंड्स सारे के सारे क्वेश्चंस रियल हैं, आप बिल्कुल निश्चिंत होकर के हम पर भरोसा कर सकते हैं। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। देखिए पहला क्वेश्चन पूछा गया था, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता के बाद पहला विधि आयोग की स्थापना कब किया गया था। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए 1955 में attorney general Shri M C Setalvad की अध्यक्षता में स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि आयोग की स्थापना की गई थी। कब? 1955 में। किसकी अध्यक्षता में? तो एम सी सीतलवाड़ की अध्यक्षता में। ध्यान रखिएगा, आगे भी पूछा जा सकता है। उसके बाद देखिए मुर्शिदाबाद शहर किसने बसाया था? तो फ्रेंड्स आप सभी को पता है मुर्शिदाबाद जो था ये शहर, ये बंगाल की राजधानी रही थी, ठीक है। इसकी स्थापना मुर्शिद कुली खान ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि मौलिक अधिकार के हनन की दशा में किस अनुच्छेद के तहत सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की जा सकती है? तो आर्टिकल 32 जो है इसमें संवैधानिक उपचारों का अधिकार है और आर्टिकल 32 के तहत ही सुप्रीम कोर्ट को पांच प्रकार का रिट जारी करने का अधिकार भी प्राप्त है। और आर्टिकल 32 के ही तहत अगर आपकी मौलिक अधिकार की हनन होती है तो आप उसमें जो है सुप्रीम कोर्ट में दखल दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए पूछा गया था कि प्याज का रंग किस वर्णक के कारण लाल होता है? तो एंथोसाइनिन के कारण लाल होता है। टमाटर का रंग लाइकोपिन के कारण लाल होता है, ठीक है। चुकंदर का रंग विटामिन के कारण लाल होता है। तो सबको ध्यान रखिएगा, आने वाले शिफ्ट में प्रश्न बन सकता है। और फ्रेंड्स वीडियो अगर पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। देखिए गॉस किसकी इकाई है? तो गॉस जो है चुंबकीय क्षेत्र की इकाई है। नेक्स्ट देखिए पूछा गया था कि ओलंपिक खेलों में पहली बार किस भारतीय महिला ने मेडल प्राप्त किया था? भारतीय लगा लीजिए तो ये कर्णम मल्लेश्वरी हैं जो कि पहली बार मेडल इन्होंने प्राप्त किया था। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चन पूछा गया था। विश्व पृथ्वी दिवस जो है प्रत्येक वर्ष 22 अप्रैल के दिन मनाया जाता है। विश्व जल दिवस पूछा जा सकता है, 22 मार्च के दिन मनाया जाता है। जैव विविधता दिवस 22 मई के दिन मनाया जाता है। सबको ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए रेणुका झील जो है किस राज्य में स्थित है? तो रेणुका झील हिमाचल प्रदेश में स्थित है, आप सभी को पता होगा। हिमाचल प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है, जरा आप मुझे अभी कमेंट करके बता देंगे। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि रिवॉल्यूशन 220, माफ कीजिएगा रिवॉल्यूशन 2020 पुस्तक के लेखक कौन है? रिवॉल्यूशन 2020 पुस्तक के लेखक चेतन भगत हैं। उसके बाद देखिए अबंटू किस प्रकार की कंपनी है? तो यह एक सॉफ्टवेयर कंपनी है, यह भी प्रश्न शायद पूछा गया था। वर्तमान में मुख्य सतर्कता आयुक्त कौन है? तो मुख्य सतर्कता आयुक्त जो है चीफ विजिलेंस जो है ये कौन है? संजय कोठारी हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद देखिए पंबन द्वीप किस राज्य में स्थित है? तो पंबन द्वीप जो है ये तमिलनाडु में है, ठीक है, रामेश्वरम द्वीप। उसके बाद देखिए भारत का पहला ऑर्गेनिक केंद्र शासित प्रदेश कौन बना? तो लक्षद्वीप बना है। पहला ऑर्गेनिक राज्य पूछा जाए तो सिक्किम, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट देखिए पूछा गया था कि एमनेस्टी पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो एमनेस्टी पुस्तक जो है ये अरविंद अडिगा के द्वारा लिखी गई है। अरविंद अडिगा का एक और पुस्तक जो है बार बार पूछा जाता है, व्हाइट टाइगर, इसके लेखक कौन है? अरविंद अडिगा हैं। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स कि जड़त्व का नियम से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो न्यूटन का प्रथम नियम जो है जड़त्व का नियम है। यदि कोई वस्तु विरामावस्था में है तो वह विरामावस्था में ही रहना चाहेगी जब तक उस पर कोई बाहरी बल कार्य न करे। जब तक गति की स्थिति में है तो वह गति में ही रहना चाहेगी जब तक उस पर कोई बाहरी बल कार्य न करे। उसके बाद देखिए आम का वैज्ञानिक नाम पूछा गया था। आम का वैज्ञानिक नाम मैग्नीफेरा इंडिका होता है, आप सभी को पता होगा। नेक्स्ट देखिए पूछा गया था कि who lives if India die, यह कथन जो है किसके द्वारा है यह कहा गया था? तो यह स्टेटमेंट जो है who lives if India die Pandit Jawaharlal Nehru ने कहा था, ठीक है। किस आंदोलन के पश्चात वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी गई थी? ये क्वेश्चन बार बार एसएससी के द्वारा पूछा जाता है। तो ये बारदोली सत्याग्रह जो कि 1928 में हुआ था, ठीक है, वहाँ की महिलाओं ने जो है इनको सरदार की उपाधि प्रदान की थी। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स अगला पूछा गया था कि साक्षी मलिक किस खेल से संबंधित है? तो आप सभी को पता है साक्षी मलिक जो है यह रेसलिंग से संबंधित है, कुश्ती से संबंधित है, ठीक है। चलिए देखिएगा अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि हाल ही में किसे उप निर्वाचन आयुक्त चुना गया है? ये उमेश सिन्हा को जो है उप निर्वाचन आयुक्त चुना गया है। एक जो होता है मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है जो कि सुनील अरोरा है, और दो जो है उप निर्वाचन आयुक्त होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा कि सरयू नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है? तो सरयू नदी जो है इसके किनारे अयोध्या शहर स्थित है, आप सभी को पता भी होगा। दूध में क्या पाया जाता है? तो दूध में लैक्टोज पाया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स, दूध में लैक्टोज पाया जाता है। लैक्टिक अम्ल आपने सुना होगा, दूध और दही में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, तो ऐसे रिलेट करके आप याद रखेंगे लैक्टोज। देखिए जाइलोमीटर क्या है? तो जाइमोमीटर जो है एक डिवाइस है जिसका इस्तेमाल जो है फर्मेंटेशन इफिशियंसी ऑफ ईस्ट को है उसको डिटरमाइन करने में किया जाता है। एएमआर का फुल फॉर्म पूछा गया था। देखिए फ्रेंड्स एएमआर का फुल फॉर्म जो है अलग अलग फील्ड में अलग अलग होता है। जैसे अगर हम कंप्यूटर के फील्ड में बात करें तो ऑडियो कंप्रेशन फॉर्मेट होता है। वहीं अगर हम इलेक्ट्रिकल के फील्ड में बात करें तो इलेक्ट्रिकल के फील्ड में इसका होता है ऑटोमेटिक मीटर रीडिंग। उसके बाद अगर हम मेडिकल फील्ड में बात करें तो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। तो तीनों ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आगे भी आपसे पूछा जा सकता है। उसके बाद देखिए किस प्रकार की मिट्टी में काजू की खेती होती है, ये फर्स्ट शिफ्ट में प्रश्न पूछा गया था। तो काजू की खेती जो है ये लाल एवं लेटेराइट मिट्टी में होती है। फ्रेंड्स आपको अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। उसके बाद देखिए पूछा गया था कि किस भारतीय ने टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादा कैप्टनसी की है, सबसे ज़्यादा टेस्ट क्रिकेट में कप्तानी करने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन है? तो ये वर्तमान में अगर बात करें तो विराट कोहली हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? तो ये 1917 में हुआ था। जो नील के किसान थे उनके खिलाफ जो अत्याचार हो रहे थे उसी को समाप्त करने के लिए महात्मा गांधी ने भारत में पहला सत्याग्रह किया था बिहार के चंपारण जिले में। नेक्स्ट देखिए केंद्रीय शहरी और विकास मंत्री कौन है वर्तमान में? रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर तो ये हरदीप सिंह पुरी हैं।
उसके बाद देखिए सबसे ज़्यादा उपग्रह किस ग्रह के पास है? तो सबसे ज़्यादा उपग्रह जो है शनि के पास है। पाथ ऑफ गॉड्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो जेम्स वलरोज हैं। ये काफ़ी अच्छा पुस्तक है, काफ़ी अच्छा प्रश्न भी है कि पाथ ऑफ गॉड्स के लेखक कौन है, तो जेम्स वलरोज हैं, याद रखिएगा। और फ्रेंड्स थोड़ा सा यहाँ आप लोग क्लियर कर दीजिएगा अगर क्या मैं सही हूँ या फिर आ, कोई और दूसरा ग्रह होगा। नेक्स्ट देखिएगा कि जहांगीर स्तंभ कहाँ है? तो फ्रेंड्स प्रयागराज में है यह जहांगीर स्तंभ, ठीक है। समुद्रगुप्त का जो लेख है, स्तंभ है प्रयागराज, वहाँ पर ही है ये जहांगीर स्तंभ। ब्लू विट्रियोल किसको कहा जाता है? तो अगर आपसे सिर्फ पूछा जाए किसको कहा जाता है तो कॉपर सल्फेट को कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। अगर इसका फॉर्मूला पूछा जाता है तो C S four into five H two O होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि कोशिका सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो देखिए कोशिका की खोज जो है रॉबर्ट हुक ने किया था। किसने किया था? रॉबर्ट हुक ने किया था, लेकिन इसका सिद्धांत जो है स्लाइडन एवं स्वान ने दिया था, ठीक है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 में भारत का स्थान क्या है? जितने भी इंडेक्सेस हैं 2020 के उनको आप लोग एक नज़र जरूर पढ़ लीजिएगा। इसमें भारत का स्थान जो है 94 रहा है। उसके बाद देखिए विश्व टीबी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व टीबी दिवस जो है प्रत्येक वर्ष 24 मार्च के दिन मनाया जाता है, ट्यूबरकुलोसिस डे, ठीक है। यानी कि हिंदी में अगर बात करें तो क्षय रोग। हिंद इस वर्ष इसका थीम था 2021 में the clock is ticking. Bharat का नेपोलियन किसको कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त को कहा जाता है, आप सभी को पता होगा, ठीक है। अनुच्छेद 72 पूछा गया था, तो राष्ट्रपति को किसी अपराध के लिए दोषी ठहराए गए किसी व्यक्ति के दंड को क्षमा करने, उसका प्रविलंबन करने, परिहार करने एवं लघुकरण करने की शक्ति प्राप्त होती है, ठीक है। तो राष्ट्रपति के पास जितने भी राइट हैं, अधिकार हैं, उनको एक बार आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा। आर्टिकल 143 क्या है आप लोग जरा मुझे कमेंट करके बताएंगे। आलू का वैज्ञानिक नाम, देखिए फर्स्ट शिफ्ट में आलू का वैज्ञानिक नाम पूछा गया था, सेकंड शिफ्ट में आम का वैज्ञानिक नाम पूछा गया था, ठीक है। तो सोलानम टिब्रोसम, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि झारखंड की राजधानी कहाँ है? तो फ्रेंड्स झारखंड की राजधानी जो है ये रांची है। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हैं, ध्यान रखिएगा। गांधी सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो ये चंबल नदी पर है। सरदार सरोवर डैम नर्मदा नदी पर स्थित है। उसके बाद देखिए विटामिन सी का रासायनिक नाम पूछा गया था, तो एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है? रेटिनॉल होता है। विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या होता है? थायमिन होता है, ठीक है। विटामिन सी का रासायनिक नाम आपको यहाँ पर ऑब्जर्विक एस्कॉर्बिक एसिड मिल गया, ध्यान रखिएगा, ठीक है। विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल, विटामिन ई का टोकोफेरॉल, विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है, विटामिन के का नाम राइबोफ्लेविन होता है, ठीक है। चलिए तेलंगाना का नया मुख्यमंत्री पूछ लिया गया था, तो के चंद्रशेखर राव हैं अभी तेलंगाना के मुख्यमंत्री। और फ्रेंड्स आपसे एक प्रश्न मैं पूछ रहा हूं, आप कमेंट करके अभी तुरंत बता दीजिएगा कि वर्तमान में भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं, यानी कि कितने हाई कोर्ट हैं, अभी आप कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। तो फ्रेंड्स ये करीब 43, 50 में से करीब हमने 43 क्वेश्चन को कवर किया है, बिल्कुल रियल प्रश्न है। कमेंट करके बताइएगा वीडियो आपको कैसे लगी है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर कल नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.